हेलो स्टूडेंट्स, IGNOU से अगर आप M A in English course कर रहे हैं और Solved Assignment के वीडियो को सर्च कर रहे थे तो ये वीडियो आप बिल्कुल सही देख रहे हैं। आज के इस वीडियो में सब्जेक्ट कोड MEG 01, जिसका सब्जेक्ट नेम है British Poetry, इस सब्जेक्ट कोड का हम आपके लिए कंप्लीट Solved Assignment लेकर आए हैं। आपको बता दें, IGNOU में जो भी स्टूडेंट MEG course में एडमिशन लेते हैं तो उनके कई सब्जेक्ट्स होते हैं, जिसमें हम MEG 1 से लेकर MEG 20 या इससे प्लस के सीरीज़ भी हो सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे चैनल पे ये सभी असाइनमेंट के वीडियोस को अपलोड कर दिए गए हैं, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। आप हमारी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं और हमारे चैनल पे जाकर बाकी असाइनमेंट्स को देख पाएंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं सेशन और सबमिशन डेट की। जिन्होंने भी पहली बार IGNOU से कोई कोर्स में एडमिशन लिया हो, MEG ही कोर्स में, और आपको कोई नॉलेज नहीं है कि IGNOU का सिस्टम कैसे वर्क करता है, सेशन क्या होता है और उसी के अकॉर्डिंग असाइनमेंट कब तक आपको सबमिट करना है, तो ये जानकारी लेने के बाद हम इसके सभी आंसर्स को आज के इस वीडियो में देखेंगे। तो अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह की आपको वीडियोस लगातार मिलती रहे। तो क्वेश्चन पेपर के टॉप पे देखें, यहाँ जुलाई 2024 और जनवरी 2025 सेशन मेंशन है। इसका मतलब है जुलाई 2024 से लेकर जनवरी 2025 सेशन में जो भी स्टूडेंट इस दौरान एडमिशन लेने वाले हैं उन दोनों के लिए ही ये सेम असाइनमेंट वैलिड होगा। IGNOU में दो सेशन में एडमिशन होते हैं, एक होता है जुलाई सेशन और दूसरा जनवरी सेशन। तो इसलिए जुलाई 2024 और जनवरी 2025 दोनों के लिए ये सेम असाइनमेंट वैलिड है। लास्ट डेट ऑफ सबमिशन की बात करें तो जुलाई 24 वाले स्टूडेंट्स को 31 मार्च 2025 का समय दिया गया है। वहीं अगर जनवरी 25 की बात करें तो 31 अक्टूबर 2025 का आपको सबमिशन डेट दिया गया है। I hope आपको सेशन और सबमिशन डेट समझ में आ गया होगा। यहाँ पे आप क्वेश्चंस को देखें, यहाँ पे जो फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें आपके पास टोटल 4 सब क्वेश्चंस है इसके, तो इसमें से आपको केवल दो के ही आंसर लिखने हैं, चार में से कोई भी आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। बाकी क्वेश्चन नंबर सेकंड, थर्ड और फिफ्थ, फोर्थ और फिफ्थ, तो टोटल यहाँ आपके सामने ये 5 क्वेश्चन है और सभी का यहाँ आपके लिए सॉल्व pdf यह दिए जा रहा है, जिसका आप चाहें तो स्क्रीनशॉट लेकर या वीडियो को पॉज करके इसे लिख पाएंगे। और ये सभी सॉल्यूशन सही है, आपके जो भी सिलेबस है उसी के अकॉर्डिंग इसे प्रिपेयर किया गया है। जो भी स्टूडेंट इस वीडियो को देखने के बाद इस pdf को परचेज करने में इंटरेस्टेड हो तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करके आप इस pdf को परचेज कर सकते हैं। जिन स्टूडेंट्स को भी असाइनमेंट रेडी करने का कोई भी आइडिया नहीं हो, असाइनमेंट कैसे लिखा जाता है, कौन-कौन सी गाइडलाइंस है, तो उसके लिए हमने आपके लिए एक सेपरेट वीडियो रेडी कर दी है, जिसे आप जाकर देख ले। वहां आपके assignment related A to Z queries का सॉल्यूशन मिल जाएगा। आपको कैसे बनाना है, कैसे सबमिट करना है, सारी ही डिटेल वहां आपको इस वीडियो में दी गई है। तो उस वीडियो को आप जरूर देखें, उसका लिंक हम आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवाएंगे।
और फिर भी अगर आप अपना असाइनमेंट खुद से नहीं बना पा रहे हो तो फिर आपके पास एक लास्ट ऑप्शन बचता है कि आप इन असाइनमेंट्स का ready to submit hand written assignment order करें, जो कि बाय पोस्ट आपके एड्रेस पे हमारी टीम के द्वारा रेडी करके भेज दिया जाता है। तो उसे आप ऑर्डर करके मंगा सकते हैं। प्रीवियस ईयर अगर हम MEG कोर्स यानी एमए इंग्लिश की बात करें तो 100 प्लस स्टूडेंट ने MEG कोर्स का ऑर्डर दिया था। मोस्टली स्टूडेंट्स के अब मार्क्स अपडेट होना स्टार्ट हो गए हैं और सभी के हमें 80 टू 90% मार्क्स देखने को मिल रहे हैं। यानी आपको जो हमारे द्वारा असाइनमेंट दिया जाएगा अच्छे कंटेंट, क्वालिटी और हैंड रिटन में प्रोवाइड करवाया जाएगा, जिसके डेमोज वीडियोस आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे। साथ ही साथ आप हमें व्हाट्सएप पे भी मैसेज करेंगे तो वहाँ आपको विथ डेमो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। IGNOU रिलेटेड आपका कोई भी डाउट हो कमेंट करें, कोई सुझाव हो तो वो भी कमेंट कर दें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.